अरे वाह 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 वाह, क्या लग रही है हमारी पिंकी बर्थडे के दिन।
Oh my god.
Hello दोस्तों, जैसा कि आप सब जानते हैं आज है pinky ka birthday, तो सब जने हम पिंकी को बर्थडे विश करेंगे। हैप्पी बर्थडे पिंकी। और कहानी शुरू करते हैं दोस्तों। यहाँ हमारे चुन्नू मुन्नू रेडी होकर बैठे हैं, साथ में उनकी मम्मा राधा भी बैठी है तैयार होके नई ड्रेस पहन के। पर हमारी बर्थडे गर्ल नज़र नहीं आ रही, कहाँ है? अरे ये रही दोस्तों। अरे मुझे अच्छी कैसी ड्रेस पहना दी, मुझे तो बर्थडे की सुंदर सी फूली फूली परी वाली फ्रॉक पहनी। मम्मा मुझे ऐसी ड्रेस नहीं पहननी थी, मुझे पली फ्रॉक पहननी थी, आपने मुझे पली फ्रॉक नहीं पहनाई, ये पहना, ये क्यों लेके आए? बेटा उस शॉप में जो सबसे सुंदर और महंगी ड्रेस थी वो यही थी, इसलिए मैंने सोचा कि यही ले लेती हूँ, वैसे भी तुम पे ये जच रहा है। नहीं मामा मुझको ये नहीं पहननी थी, पर ठीक है, पर पापा कहाँ आएंगे? और मैं जूते जूते पहन लेती हूँ, पिंक पहनूँ, रेड पहनूँ या वाइट पहनूँ? हम्म, कौन से पसंद है इस पर, क्यों कौन से अच्छे लगेंगे? आ, वाइट कलर के, चलो इस पर शूज़ पहन लेती हूँ। तभी दोस्तों जैस्मीन आ जाती है। हाय पिंकी, कैसी हो? देखो मैं तुम्हारे लिए बलून्स लेके आई हूँ, आज तुम्हारा बर्थडे है ना? हाँ हाँ मेरा बर्थडे, वाह येलो और वाइट my favourite. Pink colour के बाद मुझे यही कलर पसंद है। Thank you दीदी। और मैं कैसी लग रही हूँ? तुम बहुत सुंदर लग रहे हो। अरे दीदी नमस्ते, राधा दीदी नमस्ते। नमस्ते जैस्मीन नमस्ते, आओ आओ। भीमा से नमस्ते नहीं, हाँ हाँ भीमा से भी नमस्ते कर लूँगी। नमस्ते भीमा, हाँ हाँ नमस्ते नमस्ते नमस्ते। तुमने ये क्या कपड़े पहने हैं, बिल्कुल भी अच्छे नहीं लग रहे हो तुम। अरे आजकल फैशन है इन कपड़ों की, तुम्हें क्या पता? हाँ हाँ भीमा आजकल फैशन है। चलो जैस्मीन आ जाओ, यहाँ खड़ी हो जाओ, और भी मेहमान आते होंगे अभी, ठीक है? हाँ दीदी ये बलून यहीं रख दूँ? हाँ हाँ यहीं पे रख दो, ठीक है। तो दोस्तों आगे की कहानी में क्या होता है, और इधर अब आ गए हैं पिंकी के बुआ जी और फूफा जी। अरे पिंकी को ऐसी कैसी ड्रेस बनाई है, अच्छी नहीं लग रही, लग ही नहीं रहा उसका बर्थडे है। ऐसी सिंपल ड्रेस, मैंने तुम्हें पहले ही बोला था कि इसकी ड्रेस अच्छी सी ले लो, तुमने भी वैसी ही ली है, क्या पता इसको पसंद आएगी कि नहीं आएगी। एक बार देखने तो दीजिए, इसे बहुत पसंद आएगी, मेरी भतीजी है, मुझे पता है कौन सी ड्रेस पसंद आएगी पसंद नहीं आएगी। छोटी सी बड़ी की है मैंने, पाँच छः दिन यहाँ क्या भेजा, आपको क्या पता। अरे बुआ जी फूफा जी प्रणाम, बुआ जी प्रणाम। देखा मेरी बच्ची के संस्कार, आते ही चरण स्पर्श किए मैंने। कैसे हैं बुआ जी, मुझे आपकी बहुत याद आई इन दो तीन। अरे बेटा मुझको भी तुम्हारी बहुत याद आई थी, तुम तीन चार दिन से यहाँ हो और मुझे अच्छा भी नहीं लग रहा वहाँ दिल्ली में।
अच्छा अच्छा बुआ जी, और तुम ठीक तो हो बेटा? ये कैसे कपड़े पहन रखे हैं? ये देखो मैं तुम्हारे लिए नए कपड़े लाई हूँ, तुम्हें बहुत, अरे वाह ये तो बहुत सुंदर लग रहे हैं, मैं जब पहनूंगी तो और भी अच्छे। हाँ हाँ ये तुम्हारे ही लिए है, एकदम सुंदर सी परी फ्रॉक। तुम्हें पिंक कलर पसंद है तो हमने पिंक चूज। ठीक है बुआ जी मैं लेके जाती हूँ, बाय, मैं अभी पहन के आती हूँ। तो दोस्तों पिंकी ड्रेस चेंज करने जाती है, बुआ जी फूफा जी राधा से मिलने जाते हैं। अरे उठ के आना भी इधर, तुम समझ नहीं आता मैं आई हूँ। अरे दीदी वो तो मैं यहाँ बात करने मिला। अरे दीदी नमस्ते, आ गए आप? लेट हो गए? कहीं लेट नहीं हुए, अभी तो हमें केक भी नहीं दिखाई दे रहा। और ये क्या, ये तो यही है ना भीमा की होने वाली पत्नी, ऐसे कैसे कपड़े पहने हैं इसने, बिल्कुल भी अच्छे नहीं लगे। आजकल तो लड़कियां भी ना ऐसे ऐसे कपड़े पहनती, क्या बताऊं, ऐसे ही कपड़े पहनती हैं क्या तुम्हारे इधर? और ससुराल में आके ऐसे कपड़े पहन रही हो तुम, जाओ दूसरे पहन के आओ। अरे दीदी आजकल फैशन है, ऐसे ही कपड़े पहनती है लड़कियां तो, पर तुमने तो नहीं पहनी, तुमने तो साड़ी पहनी है। पर दीदी आजकल जिसको जो पसंद होता है वही पहन। अरे दीदी बस करिए, आप जाके खड़े हो जाइए आराम से, बस केक आने वाला है, पिंकी आ जाए तो फिर अपन केक कटिंग करते हैं। भैया गए हैं केक लेने, बड़ा वाला चॉकलेट। हाँ हाँ हम तो खड़े हो जाते हैं, कुछ बोलने का तो जमाना ही नहीं है, किसी को कुछ बोल भी नहीं सकते। और दोस्तों हमारी पिंकी तैयार है। वाह, पिंकी के हाथ में पिंक फूल, पिंक फ्लावर है और पिंक ड्रेस है। हम्म, अब मेरे पिंक शूज पहनूंगी। वाह मैं कैसी लग रही होंगी ये तो सब। अरे उधर देखिए पिंकी के फूफा जी, उधर देखिए। अरे वाह कितनी सुंदर लग रही है हमारी पिंकी, परियों जैसी पिंकी लगती, इतनी सुंदर इतनी प्यार, ला ला ला। अरे राधा देखो देखो उधर देखो, ऐसी होती है ड्रेस। हाँ दीदी मुझे तो पता ही नहीं था। अब मेरा जल्दी से केक मंगवाओ ना मम्मा। अरे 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 तू गिर जाएगा, दूर है दूर है दूर है दूर। ओ खिला दिया। अरे पिंकी तुम्हारा बर्थडे है, इसका मतलब ये नहीं कि तुम हर किसी को गिरा कर चलती बनो। चलो उसे उठाओ, पढ़ते गड़ लो तो क्या हुआ, चलो उसे उठाओ। और दोस्तों पिंकी मुन्नू को उठा के वापस बिठा देती है। हाँ हाँ चाचा मैं उसको बिठा, हाँ हाँ बिठाओ, मैंने बिठा दिया, देखिए आप, मैंने बिठाया ना उसको। बर्थडे तो मैं अपने भाई बहन को बहुत प्यार करती हूँ, है ना। अब मेरा केक मंगवाओ ना जल्दी, कितना वेट करूँगी मैं। अरे ये कौन है? अरे कब आएगा तुम्हारा वो भाई बड़ा वाला? केक नहीं लाया अभी तक बच्ची का। रात को बारह भी बज जाएंगे और के बर्थडे भी ख़त्म हो जाएगा, तब तक नहीं आएगा तो केक। अरे दीदी आ ही रहे होंगे, रास्ते में होंगे, रुकिए तो कहीं लेट हो गए होंगे। मुझे नहीं लग रहा आज इसका बर्थडे मनने वाला है, ऐसे ही तैयारी। अरे दीदी बस कीजिए, आ ही रहे होंगे बस, मैं तब तक सब। अरे पापा आ जाएंगे बुआ जी, चुप हो जाइए ना, आ जाएंगे।
हाँ हाँ वो तो दिख रहा है। और तभी दोस्तों राधा राधा सोच में पड़ जाती है कि कब आएंगे पता नहीं अजय जी। सभी यहाँ अजय का इंतज़ार कर रहे हैं क्योंकि अजय केक लेने गया है और अभी तक नहीं आया दोस्तों। अब क्या होगा, क्या पिंकी अपना बर्थडे अच्छे से मना पाएगी या फिर ऐसे ही रह जाएगी? देखेंगे अगली कहानी में। जानने के लिए चैनल को सब्सक्राइब।